भारत के पड़ोसी देश पाकिस्तान में एक बार फिर गेहूं और आटे की कीमतों में इजाफे का रुझान देखने में आया है। देश भर में कीमतें हर दिन बढ़ रही हैं और इससे लोग खासे परेशान हो रहे हैं। सांख्यिकी संस्थान के अनुसार दिसंबर के अंतिम सप्ताह में आटे के मूल्य में लगभग तीन फीसदी तक की वृद्धि दर्ज की गई, जिसका साफ मतलब है कि इस सप्ताह आटे की बीस किलो की थैली की कीमत कम से कम दो सौ रुपये तक बढ़ चुकी है। जाड़े के मौसम के दौरान कई क्षेत्रों में स्थिति ये है कि अगर घर की गैस का प्रेशर कम हो तो फिर तंदूर का रुख करना पड़ता है, तबकि जबकि तंदूर से एक रोटी पच्चीस रुपये से कम की नहीं मिल रही। एक कृषि प्रधान देश होने के बावजूद पिछले दो वर्षों से पाकिस्तान अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए गेहूं आयात करने पर मजबूर हो रहा है। गेहूं पाकिस्तान में भोजन का महत्वपूर्ण हिस्सा है और हर पाकिस्तानी औसतन एक सौ चौबीस किलोग्राम गेहूं सालाना खा लेता है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की अध्यक्षता में इस साल एक बैठक हुई थी, जिसमें देश में गेहूं की पैदावार, वर्तमान भंडार और राज्य और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खपत जैसे मामलों पर विचार किया गया। इस बैठक में चालू वर्ष में गेहूं की कुल पैदावार का लक्ष्य दो करोड़ उनतीस लाख मीट्रिक टन रखा गया, जबकि संभावित पैदावार दो करोड़ छब्बीस लाख मीट्रिक टन होने का अनुमान था। गेहूं की राष्ट्रीय स्तर पर सामूहिक खपत का अनुमान तीन करोड़ मीट्रिक टन लगाया गया। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में कहा गया कि गेहूं की सरकारी स्तर पर खरीदारी के लक्ष्य का पंजाब ने इक्यानवे दशमलव छह छह फीसद, सिंध ने उनचास दशमलव छह आठ फीसद और बलूचिस्तान ने पंद्रह दशमलव दो नौ फीसद और पास्को ने नौ फीसदी प्राप्त कर लिया है। स्थानीय जरूरत की तुलना में गेहूं की कम उपज की वजह से केंद्रीय कैबिनेट ने देश में तीस लाख टन गेहूं के आयात को मंजूरी दे दी। पिछले वर्ष देश में दो करोड़ अट्ठाईस लाख मीट्रिक टन गेहूं की उपज हुई थी, लेकिन यह पैदावार भी देश की जरूरत के लिए कम थी और इसीलिए पाकिस्तान ने बीस लाख टन गेहूं दूसरे देशों से मंगवाया था, जिसका असर ये हुआ कि दूसरे देशों में भी गेहूं की कीमतों में तेजी देखने को मिली। बहरहाल पाकिस्तान का हाल काफी बुरा है। Bureau report, Market Times T V.